अफसर बनना चाहते हो तो कहीं और क्यों जाना गूगल प्ले स्टोर से हमारी एप आई एस विध हरी मोहन डाउनलोड करो और तैयारी शुरू करो अध्लीस लिखे ले तो सवाल समझे मैं मध्यकालीन विश्व की बात कर रहा हूँ अभी तक हमारा बैच का पहला टॉपिक शुरू नहीं हुआ है अभी सिर्फ और सिर्फ इंट्रोडक्शन चल रहा है अभी पहला टॉपिक भी शुरू नहीं हुआ है और सिर्फ और सिर्फ इंट्रोडक्शन चल रहा है बात समझ में आ गई सिर्फ और सिर्फ क्या चल रहा है इंट्रोडक्शन चल रहा है एक तरफ मध्यकालीन विश्व है और दूसरी तरफ आधुनिक विश्व है अब यहीं से जो विवस्थाएं है यह दो भागों में विभाजित होंगी यहीं से जो विवस्थाएं है वो दो भागों में विभाजित होंगी या हमें समझनी हूँ गे, मद्यकालीन विश्व में एक व्यवस्था थी जिसका नाम था सामंत वाद और आधुनिक विश्व में एक व्यवस्था है जिसका नाम है पुन्जी वाद आधुनिक विश्व में मद्यकालीन विश्व में एक व्यवस्था थी जिसका नाम था सामंत वाद आधुनिक विश्व में एक व्यवस्था है जिसका नाम है पुन्जी वाद सामंत वाद समझे सामंत वाद वास्तव में क्या है सामन्त वाद वास्तव में संपत्ति या भूमी पर एकाधिकार की पूरी कहानी है भूमी पर एकाधिकार और भूमी पर एकाधिकार के बाद भूमी हीन मजदूरों या लोगों में सामान को या जमीन को बाटना उनसे करवसूलना करवसूलना मेंली क्या था कि उनसे पैसे लेना या पैसे ना मिलें तो कम से कम उनके सामान ले लेना यानि वस्तुमों के रूप में उनसे चीजे प्राप्त कर लेना और सबसे बड़ी बात उनसे मुफ्त सेवाएं प्राप्त करना यानि मुफ्त सेवाओं का मतलब इनहीं को सर्फ कहते थे इनहीं को सर्फ कहते थे और सर्फ डम इसी को कहा जाता था इसका मतलब ये था कि आप को आप जिस जमीनदार की जमीन पर खेती कर रहे हैं वो आपकी कुल पैदावार का भागीतार तो होगा ही होगा वो आपकी कुल पैदावार में भागीदार तो होगा ही होगा साथ में आपका ये कर्तव्य बनेगा यूरोप के बता रहा हूं कि आप उसकी कृपा के लिए आप उसकी दया के लिए आप पर उसने जो एहसान सा कर रखा है उस एहसान का कर्ज चुकाने के लिए उसके घर में उसके खेतों में उसके अस्तबल में जहां पर भी वो चाहे आप उसकी सेवा करेंगे फ्री में चाहे वो एक दिन कम से कम हफते में दो दिन तो था ही या कुछ घंटे फिक्स थे कि हफते में आपको चार पहर या छे पहर उसके यहां काम करना होता था यानि जाकर उसके घोडे के अस्तबल की सफाई करवा दी उसकी गायों का दूद निकाल दिया चारा डाल दिया गोबर उठा दिया उसके घर की सफाई करवा दी सामान इदर उदर से रखवा दिया और कुछ नहीं तो हाथ पैरों की मालिश करवा दी शॉर्ट में कहने का मतलब ये है कि एक ऐसी विवस्था थी यूरोप में जिसके अंतरगत तो जैसे हम लोग ये कहते हैं कि भारत में जाती विवस्था थी और यूरोप में नहीं थी तो हम लोग गलत सोचते हैं यूरोप में भी इसी तरीके की एक विवस्था थी जो की बहुत ही विकृत स्वरूप में मौजूद थी बस फर्क सिर्फ इतना है कि हम लोग अपने भारत में रहते हैं तो भारत में हमें बहुत ज़्यादा सा अंदाजा नहीं होता है या यूं कहें कि हमने विश्व को बाकी पर उसमें नहीं देखा और यूरोप में भी उसके बारे में जानते नहीं है जैसे भारत में जाती विवस्था थी वैसे ही यूरोप में ही ये सामंत विवस्था का एक स्वरूप था भारत में ये धर्म से जुड़ी हुई थी और यूरोप में ये धर्म और भूमी दोनों से जुड़ी हुई थी इसलिए भारत में भी अपने प्रकार का सामनतवाद था और यूरोप में भी अपने प्रकार का सामनतवाद था वहीं दूसरी तरफ पूंजी वाद क्या है अच्छा यहां पर सामंत वाद में भूमी ही सब कुछ है और भूमी पर जो उपज हो रही है वही सब कुछ है भूमी ही सब कुछ है और भूमी पर जो पैदावार हो रही है वही सब कुछ है लेकिन दूसरी तरफ अगर आप देखेंगे सामंत वाद में तो यहां पर मुद्री करण नहीं है मुद्री करण नहीं है मुद्री करण ना होने का मतलब यह है कि जो भी अर्थ विवस्था थी उसमें मुद्रा का प्रयोग कम से कम होता था या दूसरे शब्दों में कहें तो ना के बराबर होता था अर्थ विवस्था में ना के बराबर मुद्रा का प्रयोग होता था अब जब ना के बराबर मुद्रा का प्रयोग होगा यानि मुद्रा का आप प्रयोग नहीं करेंगे किसी भी मामले में तो अब्वियस सी बात है बाइटर सिस्टम यानि अदलाबदली व्यवस्था होगी अदलाबदली व्यवस्था में आप इतना अच्छे तरीके से समझ सकते हैं कि व्यापार जादा फल्फूल नहीं सकता और लोगों के पास लिमिटेड अप्रोच होती है बहुत ही कम व्यवस्था होती है भारत में इस समय पर अर्थ व्यवस्था का मुद्री करण मौजूद है यही कारण है कि हमारे इस बैच में मतलब ये तो हिंदी मीडियम का है तो यूपी बिहार जारखंड 36 गड़ तक के ही बच्चे हैं मध्यप्रदेश कुछ बच्चे और इसा तक के हैं लेकिन अगर आप इंग्लिश मीडियम के बैच में देखेंगे तो हमारे पास मद्राश से लेकर मणीपुर मिजोरम तक और उपर जम्मू कश्मीर तक के बच्चे हमारे बैच में बैठे होते हैं क्योंकि यहां सेवाओं को हमने मुद्रा के अनूसार सु और मुद्रा नहीं होती यानि पैसे नहीं होते और ऐसे में मैं अपनी सेवाओं का मोल कैसे लगा पाता वैसे तो नैट भी नहीं होता लेकिन फिर भी आपको मेरी क्लास की फीस कैसे देनी होती तो मान लिया क्लास में कोई मुखिया जी है जो प्रशान्द है मुखिया जी है वो क्या कहेंगे साब मेरे पास सौ भैसे हैं आपको रोज पांच लीटर दूद भेज देता हूँ अब लड़का बैठा हूँ है बुलंद शहर में या कहीं पर भी वहां से दूद यहां आते आते और बैल गाड़ी पे आएगा तो फट जाएगा तो मैं उसका पनीर बना के खा सकता हूँ वरना किसी काम का तो है नहीं इसी तरीके से अब जो बच्चा तमिल नाड़ से है वो यह कहेगा कि सर मेरे पास फीज के रूप में देने के लिए अनाज है अब बताओ कैसे भेजू तो असलियत में मुद्रा व्यापार को बढ़ाती है लेकिन सामन्त वाद एक ऐसी विवस्ता थी जो व्यापार को सबाप्त करता था हर चीज पर एक वर्ग विशेश का नियंत्रण था समझे प्रतेक वस्तु पर एक वर्ग विशेश का नियंत्रण था पर एक वर्ग विशेश का नियंत्रण था प्रतेक वस्तु पर या फिर साथ में व्यापार पर प्रतेक वस्तु पर और व्यापार पर एक वर्ग विशेश का नियंत्रण होता था समझे वो लोग उसी वर्ग विशेश को कहते थे गिल्ड समझे इसे ऐसे समझे मद्यकालीन विश्व में भूमी पर नियंत्रण होता था एक वर्ग विशेश जिसे सामंत कहा गया उसका गाओं का शहर का या पचास सो गाओं का एक सामंत होता था पचास सो गाओं का क्या होता था एक सामंत होता था और वो जो सामंत था वो उस गाओं की लगबग सारी जमीन का मालिक होता था अब क्योंकि वो सामन्त सारी जमीन का मालिक होता था तो वो टेक्स के रूप में चीजें किसानों से वसूलता था वो चीज गेहूं भी हो सकता था वो दूद, मक्षन, गोड़े, गाएं, भैंस, हाथी जो भी वस्तु उस व्यक्ति के पास एक साल में पैदा हुई उन सब वस्तुओं को, उन सब चीजों को टेक्स के रूप में वसूला जाता था समझें? तो ये सामन्त है दूसरी तरफ उत्पादन वे व्यापार उत्पादन वे व्यापार ये जो उत्पादन और व्यापार होता था वो अत्यधिक सीमित होता था अत्यधिक सीमित होता था और ओर्डर मिलने पर ही उत्पादन होता था यानि जादा नहीं मनाते थे कोई जाएगा ओर्डर कहेगा कि भई मुझे दस साड़ियां चाहिए तो अब बुनकर वो दस साड़ियां बनानी शुरू करेगा पैसे लेकर और बुनकर का परिवार ही उस साड़ियों के अंदर लगा हुआ है ओर्डर मिलने पर ही उत्पादन उत्पादन के मुल्य निश्चित उत्पादन के मुल्य निश्चित होते थे और किसी प्रकार की प्रतियोगिता नहीं होती थी कोई प्रतियोगिता नहीं होती थी अगर एक साड़ी एक बुनकर सो रुपे की दे रहा है तो सभी बुनकर वही साड़ीयां सो रुपे की ही देंगे एक साड़ी एक बुनकर सो रुपे की दे रहा है तो वही साड़ी बाकी सारे बुनकर भी 100 रुपे पर ही देंगे एक रुपया कम नहीं होगा एक रुपया जादा नहीं होगा यानि एक व्यवस्था सुनिश्चित हो गई जिसमें ना तो उत्पादन अधिक होगा समझे और ना ही प्रतियोगिता होगी ना ही कोई नई चीज़ बनेगी ना ही कोई पुरानी चीज़ दोबारा से बाजार में आके बिकेगी और इस पूरी व्यवस्था को जैसे सामंत भूमी को नियंत्रित करते थे यहाँ पूरी व्यवस्था को नियंत्रित करने का जो कार्य था वो गिल्ड के पास था और इसी को कहा जाता है गिल्ड व्यवस्था या फिर श्रेणी व्यवस्था इसी को कहा गया गिल्ड व्यवस्था या श्रेणी व्यवस्था इस गिल्ड के मिम्बर fix होते थे कौन कितना उत्पादन करेगा क्या उत्पादन करेगा समझे उत्पादन की उत्पादन की मात्रा उत्पादन की मात्रा उत्पादन क्या मुल्य कि कहा भिकेगा कौन बेकेगा कौन बेचेगा सब सुनिश्चित होता था कहां बिकेगा कौन बेचेगा और सबसे बड़ी बात किसे बिकेगा यहां तक की ऐसा नहीं है कि आम आदमी जाके महंगी साड़ी खरीदने के बारे में बोली लगाए न कुछ प्रकार की साड़िया या कुछ प्रकार के कपड़े या कुछ प्रकार के आभूशन अगर राजपरिवार के लिए बनाए गए हैं तो वो उस राजपरिवार के सदस्य को ही बिकेगे वो किसी दूसरे को नहीं बिकेगे समझे ऐसा होता था और इसी लिए सभी चीजें सुनिश्चित थी अत्यधिक नियंत्रित थी और मज़े की बात ये है हर व्यवसाय की अपनी एक श्रेणी अपनी एक गिल्ड होती थी और एक जो नगर है एक नगर और उसके आसपास के कुछ गाओं जो सामान्यत या उस सामंत के अंतरगत आते थे वो सारे उस श्रेणी का हिस्सा होते थे गाओं वाले नगर में आते अपनी जरूरत का सामान खरीदते और जो उनके पास सामान ज्यादा होता चाहे गेहूं चावल या कोई भी दूसरी चीज वो नगर में बेचते तो नगर में अनाज, फल, सबजियां और दूसरी चीज़े पहुंसती रहती और नगर में जो उत्पादन होता वो गाओं तक पहुंसता रहता इस पूरे व्यापार का इस पूरे व्यापार का दाइरा जादा से जादा पचास मील होता था यानि नगर के 20-25-50 मील के दाइरे में ही जितने गाओं हैं वो उस नगर से जुड़े हुए हैं और वहीं से लेना देना या व्यापार करते हैं एक प्रकार की पूर्णतया बंद अर्थ विवस्था थी पूर्णतया बंद अर्थ विवस्था थी जिसमें सामान के लिए बहुत छोटे स्थर पर मुद्रा का लेन देन होता था और ये चीजे एक जगह से दूसरी जगह पर आवा गमन इनका जल्दी से संभव नहीं था और यही कारण है इस पूरी विवस्था को सामंत वाद कहा गया जो पाँचवी शताब्दी इस्वी से पाँचवी शताब्दी इस्वी से पंद्रवी शताब्दी इस्वी तक जारी रहा लगबग एक अजार साल यही विवस्था चली सामन्त ही सब कुछ है सामन्त सर्वोच है सर्वोपरी है समझे ये पंद्रवी शताब्दी मतलब 1400 से लेकर 1500 के बीच में और ये वही वर्ष है या ये वही शताब्दी है जब इसलामिक सिनाओं ने इसलाम ने जेरुशलम वेकुस्तुन तुनिया जीता बात समझ में आ गई ये वही दोर है जब इसलाम का इसाइयत से जगड़ा हो रहा है और इसलाम जीत रहा है समझे सामंत जो थे वो शक्ति शाली थे और सामंत क्या थे शक्ति शाली थे और सामंत शक्ति शाली होने के चलते इसाई धर्म की रक्षा का जिम्मा भी धर्म की रक्षा का जिम्मा भी सामन्तों पर अब्यस्सी बात है इसाई धर्म की रक्षा भी कौन करेगा सामन्त ही करेगा ये कहा गया के सामन्त ही इसाई धर्म की रक्षा करेगा तो ऐसे में ध्यान दीजिये सारी व्यवस्था बंद है सब कुछ बंद है सामंत शक्तिशाली है वो सब पे ऐसा नियंतरण करके बैठा है कि कोई उसके विरोध में आवाज नहीं उठा सकता कोई भी उसके विरोध में आवाज नहीं उठा सकता समझे ऐसी सिचुएशन में ऐसी परिस्थिती में धर्म युद्ध प्रारंब होता है और धर्म युद्ध प्रारंब होता है जिस वजह से सामन्तों का सुरी जिस वजह से इसलाम वर्सिस इसायत इसाई बनाम इसलाम लड़ रहे थे और इसाई बनाम इसलाम जो लड़ रहा था इसाईयत हार रही थी यानि इसाई दर्म को मानने वाली शक्तियां हार रही थी और इसलाम जीत रहा था मैं बार बार कह रहा हूँ मेरी क्लास में अगर बैठना है तो जाती और धर्म से उपर उठकर बैठना पढ़ेगा यहां जाती धर्म क्षेत्र के मानने वाले कोई मतलब नहीं है और अगर किसी को इसलाम से जादा प्यार है या जादा नफरत है तो वो ग्लास से बार चले जाए यहां वो पढ़ाया जाएगा जो तुमारे UPSC के लिए सही है और जो वास्तविक्ता है धर्म व्यक्तिगत मामला है धर्म का समाज या बाकी किसी चीज से कोई लेना देना नहीं होता और धर्म का मतलब सिध्धान तहें धर्म का मतलब कुड़ता पजामा टोपी जनेव ये बिलकुल नहीं होता ये धर्म के प्रतीक समझ लिए गए हैं वरना धर्म का कुड़ते पजामे टोपी से कोई मतलब नहीं होता ये मैं बार-बार कहता हूँ समझे जो आप पहन रही हैं वो बौसम पर निर्भर करता है जो आप खा रही हैं वो वहां की भौगालिक स्थितियों पर निर्भर करता है समझे और बाकाइदा जो प्रतीक वगरा हैं के टीका लगा लिया तिलक लगा लिया उसका तो भाई देखो कोई सॉलूशन नहीं है जो मर्जी लगा के घूमो मुझे कोई समस्या नहीं है इसलाम अपने समय का सबसे अग्रणी धर्म था और 1453 उसका सर्वोच शिकर था वहां से वो विभाजित होना शुरू हुआ अंदकार युग में डूबना शुरू हुआ वो इसलिए नहीं के इसलाम के सद्दान्तों में समस्या थी वो इसलिए के इसलाम को मानने वाले लोगों नहीं इसलाम के सिद्दान्तों को छोड़ कर अपने धरम को टोपी और पजामे में ढूड़ना शुरू कर दिया और वास्तविक सिद्दान्तों को पीछे छोड़ दिया और फिर एक दूसरे की गले काट रहे हैं समझे? और जितनी भी आज के दिन आपको यह समस्चाय दिखाई दे रही है वो सब यही है समझे? अब आप यहां देखेंगे कि यह हार रहे थे और इसाइयत की जीत का रक्षा का जिम्मा किसका? सामंत का तो यहां धर्म युद्ध जो शुरू हुआ धर्म युद्ध के युद्धा जो प्रमुक युद्धा थे वो सामंत थे वे सामंती सेना थी वो सामंत थे और सामंती सेना थी यह धर्म युद्धों ने पहली बार ऐसा हुआ कि सामंत अपने क्षेत्रों से अपने घरों से या जिन राज्यों में वो रहते थे वहां से बाहर निकल कर पूरव की तरफ चले पहली बार सामन्त पहली बार शताब्दियों में शताब्दियों के बाद पहली बार सामन्त अपने ख्षित्रों या राज्यों से बाहर निकल कर सुदूर पूर्व के यूरोपिय देशों में पहुँचे यह में बात है इसे ध्यान दीजिएगा मैं थोड़ा मैप खोल दूँ और मैप में समझाओंगा और मेरी सिर्वेक आदत ये भी है कि मैप के उपर मुझे थोड़ा खुद भी अच्छा समझ में आता है तो तुम्हें भी अच्छा समझाने की कोशिश करता हूं अगर नक्षा डंग से आ जायाना मेरा मानना ये है अगर आपने नक्षे को डंग से समझ लिया तो आप कभी मार नहीं खाएंगे यहां यदि आप देखें तो यह भूमध्य सागर है भूमध्य सागर है और अरब राज्यों ने अरबों ने अरब शक्ति ने स्पेन तक जीत लिया और लगबख 500-600 साल वहां पर शासन किया बाद में अरबों से स्पेन इसाईयों ने छीन लिया और इसाई धर्म से मतलब जो इसलाम स्विकार कर गई थे लोग उनको दुबारा से इसाई धर्म में परिवर्तित करवाया यहां पर फिर अरब जब शक्ति कमजोर हुई तो तुर्क शक्ति मजबूत हुई तुर्कों का उदेहु हुआ और तुर्कों ने पहले यहां पर इधर की तरफ एक शहर है जेरूशलम उसे जीता और यहां एक शहर जहां से यूरोप में प्रवेश किया जाता है उसका नाम पहले कुस्तुन तुनिया था जो बाद में आज के दिन इस्तानबूल हो गो गया वो जीत लिया यह कुस्तुन तुनिया जो है वो 1453 में जीता गया कुस्तुन तुनिया जो है उसे 1453 में जीत लिया गया 1453 से पहले या यूं कहें के 1300 इस्वी से पहले ब्रिटेन में जो सामंत था वो ब्रिटेन छोड़के जल्दी से बाहर नहीं जाता था नौर्वे, डेनमार्क, स्वीडन, फिनलेंड, बेलारूस, पोलेंड, जर्मनी, फ्रांस, आस्ट्रिया या जितने भी एक शेत्र हैं ये पश्चमी और उत्री यूरोप के जो देश ये अपने देश छोड़कर मैंने बताया ना नगर का दाएरा 50 मील तो समान्यतिया वो लोग 50 मील के दाएरे में ही रहते थे और आस्ट्रोस के दूसरे सामन्तों से अपनी रिष्टिदारी बना लेते थे अपनी जगहे पे सुरक्षित थे वहां से बाहर नहीं निकलते थे और जो भी था उनका वहीं पर सबकुछ संतुष्टी से चल रहा होता था लेकिन जैसे ही धर्म युद्ध शुरू हुआ और इसलाम पहले तो स्पेन तक पहुचा और दूसरी तरफ इसलाम यूरोप की मुख्य भूमी पर पूरवी यूरोप में प्रवेश कर गया जब ऐसा हुआ तो इन लोगों को लगा कि अब इसाईयत खत्रे में है इसाईयत खत्रे में और यदि इसाईयत खत्रे में है तो हमें इसाईयत को बचाना है और जो इसलामिक सेनाएं पूर्वी यूरोप में है उन्हें पस्चिम में आने से रोकना है कोई भी साधारण आदमी यही सोचेगा कि वह पस्चिम में आए उससे पहले उन्हें पूरब में रोक लो तो जितने शक्तिशाली सामंत थे वे उनकी कुछ सेनाएं या उनके योधा या उनके बेटे खूब सारे वहां से आगे बढ़ने लगे और यहां ओटमन सामराज्य से लड़ने के लिए आने लगे तो सोच कर देखिए पहले यह रोमानिया, बेलारूस वगरा है चोटे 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 जितने भी यहां चोटे चोटे देश थे इन चोटे चोटे देशों को मैसी डोनिया वगरा ग्रीस वगरा जो सुनते थे कि यार इंगलेंड कोई देश है, जर्मानिया कोई देश है, रोमानिया कोई देश है, पोलेंड कोई देश है, बेलजियम कोई देश है, नीदरलेंड कोई देश है, डचलेंड कोई देश है, सुनते थे किस से कहानियों में, जानते नहीं थे, वे लोग किस से कहानियों में जानते नहीं थे पहली बार वहां से जब इनकी मदद करने के लिए सेनाय पहुँची तो पहली बार इन्हें लगा कि डच कौन है नीदरलेंड कौन है जर्मानिया कौन है और और सब जब वहां से सेनाई चलेंगी तो पहली बार ऐसा हुआ जो लोग जो जन्संक्या जो जन्ता रुकी हुई थी अब वो चलने लगी आवा गमन बढ़ा आवा बगमन बढ़ेगा तो मार्ग बढ़ेगा और जैसे जैसे लोग चलते हैं तो जहां पर चलना ज्यादा होता है जहां पर ट्रैफिक ज्यादा होता है वहां अपने आप बाजार लगना शुरू हो जाता है वहां पर दुकाने खुलना शुरू हो जात तो गाउं में सबसे ज़्यादा दुकाने बसड़े पर होती हैं जहां बस आकर रुकती है वहां दो-चार दुकाने जरूर मिलेंगी शहर में भी सबसे जादा दुकाने जो हैं जादा तर वो ट्रांसपोर्ट सिस्टम के आसपास मिलेंगी जहां पर पहुंचना आसान हो व्यापार मार्गों के मतलब जहां से मार्ग होते हैं राज मार्ग या व्यापार मार्ग वहाँ पर व्यापार फलता फूलता है और जबरदस्त फलता फूलता है वहाँ पर जबरदस्त मात्रा में व्यापार फलता फूलता है यह याद रखिए गा समझे तो पहली बार ऐसा हुआ जब ये लोग लगातार जाने लगे तो शहरों के उपर जिन सामंतों और सामंतों के परिवारों का नियंत्रण था वो कहां है युद्द के मैदान में समझे पहली बार जिन नगरों के उपर सामंतों के साथ-साथ और दूसरी उनकी सेनाओं का नियंतरण था वो कहां है पूर्वी यूरोप में युद्ध कर रही हैं और लाखों की तादात में मर रही है आ रहे हैं तो व्यापार बढ़ रहा है वही सामंत किसी तरीके से information पहुँचा रहा है आना जाना बढ़ा आना जाना बढ़ा तो व्यापार बढ़ा व्यापार बढ़ने के साथ साथ पहली बार मुद्रा आई और मुद्रा का चलन बढ़ा ऐसा नहीं है मुद्रा नहीं थी मुद्रा थी लेकिन पहले मुद्रा का सिमित प्रयोग होता था पहले सिक्कों का पैसों का सोना चांदी तामे का सिमित प्रयोग होता था पहली बार ऐसा हुआ जब आदमी चल रहा होता है न तो अपना तीन महीने की रोटी बांध के नहीं ले जाता और जब सेना चल रही होती तो वो तीन महीने का खाना बांध के नहीं ले जाएगी वो अपने साथ क्या लेके जाएगी सोना या वो ऐसी चीजें जिनको दे कर चीजे खरी दी जाया, वई तुम लोग मानले सिंगापुर घूमने जा रहे हो, मानले सेलेक्षन हो गया, होगा जरूर होगा सबका होगा, टेंशन मतलो आज नहीं तो कल, तुमारा सबका सेलेक्षन हो गया, जॉब लग गई, अब तो रोटी बांधके ले जाओ। 15 दिन की रोटि के में मंडे को आज डाल-्चावल खाओंगा, ट्यूजडे को रोटी के पनीर खाओंगा, वेडनस दे को क्या नाम है दाल-भाथ खाओंगा, उस दिन सत्तू पीओंगा, उस दिन ये करूंगा, उस दिन वो करूंगा, то आप बोजा ढोते वे जाओगे, क्या वो संभव है? आदमी क्या करता है जब भी घुमने जाता है तो, जब भी आदमी घुमने जाता है, सिर्फ एक काम करता है, अपने साथ नोटों की ये गड़ी भरता है, जेब में डालता है, आज कल ATM कार्ड के अंदर वो नोट जेब में डालत कि समझे कहीं भी जाएगा पैसा खर्च करेगा कहीं भी जाएगा पैसा खर्च करेगा और आज के दिन देखो नो बहुत सारे शहर तो टूरिजम के नाम पे चल रहे हैं वह बनाली सब्सक्राइब कोई लोकेशन इंपॉर्टेंट सब्सक्राइब केवल टूरिजम है और टूरिस्ट जाते हैं और एक बार में एक लाख टूरिस्ट पहुंच गया एक लाख टूरिस्ट ने वहां जाके कम से कम दस जार रुपया खर्च किया तो उस राज्य की अर्थ व्यवस्था में कितना पैसा पहुंच गया कम से कम सौ करोड़ या देड़ सो करोड़ या एक जार करोड़ कुछ ऐसा ही पहुंच गया सौ क्रोड रुपया एक सीजन में पहुँच गया एक शहर से तो पैसा हो गया न तो यहां से पहली बार पहली बार मुद्रा का चलन बढ़ा और सामंतों ने भी जो सामंत अभी तक फ्री सेवा लेते थे और जो सामंत अभी तक बार बार ये कहते थे कि आप हमें फ्री सेवा देने के साथ साथ क्या नाम है सामान के रूप में दे दो अब वो क्या कहते हैं अपना सामान बाजार में बेचो और हमें पैसा दो धन दो सामान नहीं चाहिए सामान नहीं चाहिए धन चाहिए क्योंकि धन धर्म युद्ध में खर्च हो रहा है बही गेहूं कितना लाद के ले जाओगे धन होगा तो गेहूं खरीद लोगे हाँ या ना गेहूं लाद के नहीं ले जाया जा सकता लेकिन जहां भी जाओगे धन होगा तो गेहू या खाने पीने का सामान खरीद लोगे तो पहली बार इन धर्म युद्धों ने क्या किया इन धर्म युद्धों ने सबसे पहले सामंत वाद को कमजोर किया और उसकी जड़ों में वार किया पहली बार जब सामन्तवाद की जड़ों पर वार हुआ, सामन्तवाद को हिलाया, उसकी पकड समाज पर मजबूत हुई, साथ में व्यापार बढ़ा, और व्यापार मुद्रा आधारित व्यापार बढ़ा, मुद्रा आधारित व्यापार बढ़ा, इससे पहले व्यापार था ही नहीं, इससे पहले तो अलेन देन था, अधला बदली थी, जाधा तर, क्योंकि आदमी की जरूरते सीमित कर दी गई, और जहां कोई इनसान थोड़ा सा जाधा चाहे, उसे विधर्मी गोशित कर दिया गया, ब्याज पे आप पैसा दे नहीं सकते, अब ब्याज पे पैसा दे नहीं सकते, ब्याज पे पैसा ले नहीं सकते समझे, तो व्यापार तो चले गई नहीं न, अब ब्याज ही नहीं है, सोचकर देखिए ब्याज पर पैसा ना तो दिया जा सकता ना ही ब्याज पर पैसा लिया जा सकता समझे तो ऐसे में कोई ना तो ब्याज देगा ना लेगा तो उधार भी देगा नहीं और दार लेगा भी नहीं बहुत सारी व्यवस्थाइं इस तरीके से चल रही थी सारा समाज जो था वो बंदा हुआ था लेकिन जैसे ही धर्मियुद्ध शुरू हुआ लोगों ने अपने घरों से बाहर निकल के पूर्वी यूरोप की तरफ बढ़ना शुरू किया लोगों के आवागमन ने एक तो जो स्थापित व्यवस्था थी सामंतों की उन्हें कमजोर किया मुद्रा के चलन को बढ़ाय और व्यापार को बढ़ाया यहां से व्यवस्था बदलनी शुरू हो गई सामंत वाद का पतन और व्यवस्था परिवर्तन यहां से शुरू हो गया इसलिए कहा जाता है धर्म युद्धों ने इसाइयों को धर्म के मामले में भले ही पीछे धकेल दिया हो धर्म युद्धों ने इसाइयों को भले ही धर्म के मामले में पीछे धकेल दिया हो लेकिन इन धर्म युद्धों ने इसाइयों की जो व्यवस्था इसाई जगत की व्यवस्था जो बंद पहुँ चुकी थी उसे चालू कर दिया उसे पुनह स्थापित कर दिया व्यापा गिल्ड का संरक्षक सामन्यत है सामन्थ होता था क्योंकि एक नगर की गिल्ड जो है उसके बड़िया संबंद सामन्थ के परिवार से होंगे गिल्द का संदक्षक कौन सामंत सामंत कहां गया लड़ने वहां मर गया या घायल हो गया कमजोर हो गया सेना कमजोर हो गई और साथ में सामंत गाउं से क्या मांग रहा है धन मांग रहा है और धन कमाने के लिए अब सामान और फ्री सेवा की जरुरत नहीं है तो बहुत से सर्फ की मुक्ति कर दी गई और ये कहा के ठीक है मैं तुम्हें आजाद करता हूँ अब जो सर्फ सामंत का खांदानी गुलाम था इन्हें किम्मी कहते थे जो किम्मी या सामंत जो बंधुआ मजदूर सामंत का आजीवन गुलाम था सामंत ने अपनी पैदावार बढ़ाने के लिए सारी जमीन अपने अंडर में लेने के लिए किसान को भगा दिया किसान कहा जाएगा नगरों में किसान जो मुक्ती हुई जो सर्फों की मुक्ती हुई वो कहां पहुंचेंगे शहर पहले शहर में एक विशेश वर्ग ही रह सकता था अब धीरे धीरे शहरों में नए लोग प्रवेश करने लगे और इन नए लोगों ने जो हो सकता था नया काम किया और यही कारण था यहां से इस पूरी व्यवस्था के चलते शहरों में एक नए वर्ग का उदै और यह नया वर्ग था क्या व्यापारी वर्ग और यह व्यापारी वर्ग गिल्ड का हिस्सा नहीं था यह व्यापारी वर्ग था जो गिल्ड के नियमों को नहीं मानता था वो कहता था मेरा जितना बड़ा व्यापार हो उतना बढ़िया मैं अभी बता रहा हूं कि हम आधुनिक युग में कैसे प्रवेश कर रहे हैं और यह काम एक दिन में नहीं 300-400 साल में हुआ है 200-300 साल में समझे हाँ व्यवस्था बदलने लग गई व्यवस्था कैसे बदली वो समझ लीजी यह व्यापारी वर्ग जो गिल्ड का हिस्सा नहीं तो गिल्ड का हिस्सा नहीं तो क्या होगा गिल्ड के नियमों का पालन नहीं कर रहा अब गिल्ड के नियमों का पालन नहीं करेगा तो ये किसका समर्थक होगा मुक्त व्यापार का समर्थक समझे और सबसे बड़ी बात दूर दराज से व्यापार का समर्थक वो कहता था व्यापार का समर्थक ये नया व्यापारी क्या कहता है कि यार मैं एक नगर में रहके व्यापार क्यों करूं मेरे को पता है इस नगर में ये चीज ज्यादा है एक नगर में ये चीज ज्यादा है दूसरे नगर में ये तीसरे में ये चौथे में ये मुझे पता है इस नगर में जो चीज ज़्यादा है वो इन तीनो नगरों में कम है गिल्ड इन चीज़ों को ज़्यादा सा आगे पीछे नहीं करती थी जो चीज ज़्यादा है वो पड़ी रहन दो समझे नया व्यापारी क्या गह रहा है कि ये वाला सामान इस तीनों शहरों में बेचूंगा ये सामान तीनों शहरों में बेचूंगा और तीनों शहरों में जो जो चीज़े अच्छी हैं वो इस शहर में बेचूंगा यानि सब जगहें पर यानि एक प्रकार के और मजे की बात ये है ऐसे व्यापारी इन गिल्डो को तो यार नहीं थे उन्हें व्यापार मारकों से लेकर सब चीजों का पता लगने लगा कुछ नहीं चीज़े खोज ली नतीजा क्या हुआ नतीजा यह हुआ कि पहली व्यवस्था जो थी मद्यकालीन व्यवस्था क्या है राजा राजा से उपर कौन है पादरी और इसके नीचे कौन है सामन्त और सामन्त के साथ कौन है किसान इन चार लोगों के अनुसार व्यवस्था बनी हुई थी यहाँ कोई नया व्यक्ति नहीं था चार लोग थे चार श्रेणिया थी और चारों श्रेणियों में यह लोग थे इसमें अगर आप व्यापारी कहोगे तो चलो व्यापारी या फिर यूँ कहेंगे गिल्द गिल्ड भी यहाँ पर मौजूद थी अब एक नए व्यक्ति का उद्य होता है समाज में कौन व्यापारी मुक्त व्यापारी जो इस व्यवस्था के अंदर अलग से नया उपज रहा है तो राजा है राजा के साथ में इधर पादरी है इधर सामंत है सामंत के साथ गिल्ड है गिल्ड के साथ इधर किसान है और इधर स्वतंत्र व्यापारी है गिल्ड वाले कह रहे हैं मेरे एरिया में कोई दूसरा बंदा आके सामान नहीं बेचेगा कोई दूसरा व्यक्ति आके मेरे क्षित्र में सामान नहीं बेचेगा सामन्त कह रहा है बिल्कुल ठीक बात है किसी दूसरे को नहीं आने दूँगा सामन्त की राजा से खटपट रहती है और सामन्त राजा का सर्वचता नहीं मानता राजा सामन्त से नाराज है अब समस्या ये है व्यापारी को क्या चाहिए बड़ा बाजार बड़ा बाजार किसके पास है राजा के पास लेकिन राजा कमजोर है क्योंकि सामंत उसके काम में अडंगा डाल रहा है व्यापारी को बार बार टेक्स देना पड़ रहा है सामंती टेक्स देना पड़ता था जिससे व्यापारी नाराज थे व्यापारी क्या चाहेगा व्यापारी ये चाहेगा भया मैं एक जगहें टेक्स दू उसके बाद मैं कोई टेक्स ना दू समझे एक बार मैं टेक्स दे दू तभी आपकी सरकार क्या लेके आई ये अभी GST क्या है GST कि एक जगहें पर आप टेक्स दे दो उसके बाद पूरे हिंदुस्तान में आपको कोई टेक्स देने की जरूरत नहीं है कोई परची कटवाने की जरूरत नहीं है कोई किसी को कुछ करने की जरूरत नहीं है एक बार टेक्स दे के जहां से मदरास से आपका ट्रक चलेगा वो जाकर सीधा जम्मू कश्मीर तक उतर सकता है कोई समस्या नहीं कोई निरोकने वाला क्योंकि आपने मदरास में टैक्स भर दिया और जम्मू तक कोई समस्या नहीं केंदर सरकार जाने राज्य सरकार जाने व्यापारी ये चाहेगा और व्यापारी चाहेगा जितना बड़ा बाजार हो उतना अच्छा गिल्ड क्या चाहती थी छोटा है लेकिन मेरा है व्यापारी कहा था मुझे छोटे से स्वरी नहीं आ रहा मुझे तो जितना बड़ा छेत्र दो जितना बड़ा बाजार दो जितना बड़ा सामराज्य दो मैं उसमें व्यापार करूँगा जादा मुनाफ़ा कमाऊंगा तो व्यापारी सामंत को समर्थन देगा क्या व्यापारी का कॉम्पिटीशन किससे है गिल्ड से हाँ या ना व्यापारी को क्या है प्रतीस परधा किससे है गिल्ड से व्यापारी को परेशानी किससे है सामंत से तो व्यापारी किस के पास जाएगा व्यापारी राजा के पास जाएगा राजा को कहेगा कि राजा साहब मैं आपको टेक्स दे दूँगा और आपके राज्य में शुरू से आखरे तक मुझे कोई परेशान ना करे राजा गदर ठीक है टेक्स दे मैं अपनी सेना मजबूत करता हूँ हतियार गोला बारूद लेके आता हूँ और इस सामंत को मारता हूँ पकड़ गए राजा वैसे भी सामंत से नफरत करता था राजा वैसे भी सामंत से नफरत करता था राजा वैसे ही सामन्त से गुस्से में रहता था और रही सही कसर व्यापारियों ने जैसे ही उन्हें टैक्स दिया समर्थन दिया समर्थन देने की वज़े से राजा शक्ति शाली हुआ सामन्त एक तरफ तो धर्म युद्ध से कमजोर हो रही है धर्म युद्ध की वजय से सामंत कमजोर हो रहा है रही सही कसर राजा शक्तिशाली हो रहा है अब राजा ने सामंतों पर हमला करना शुरू किया सामंतों के वर्चस्व को खतम किया पहले तो धर्म युद्ध ने सामंतों को मारा फिर उसके बाद गिल्डों को खतम किया और राजा ने व्यापारी वर्ग को खुला समर्थन देना शुरू किया और बिल्कुल इस तरीके का था व्यापारियों को जैसे कहा हो कि तुम जितना चाहो तुम जितना चाहो उतना जादा व्यापार करो मैं कुछ नहीं कहने वाला तुम्हारी इच्छा है बस तुम टेक्स देते जाओ और मेरे सामराज्य को बढ़ाते जाओ तो राजा ने सबसे पहले सारे सामंत खतम किये और यहां से एक राजा के अंतरगत पूरी व्यवस्था जब खड़ी होनी शुरू हुई तो उसे राष्ट्रिय राज्य की संग्या दी गई इसमें राष्ट्र नाम की कोई चीज नहीं थी केवल सामंत खतम करके एक राजा ही स सर्वोच शक्ति-शाली होता था तो यहां से राष्ट्रिय राज्य उभरना शुरू हुआ समझे यहां से क्या हुआ राष्ट्रिय राज्य क्योंकि सामंत खतम हो गए पहले विवस्ता क्या थी बार बार बता रहा हूं पादरी फिर पादरी भी कमजोर हुए ना यहां राजा है इधर सामंत है पहले शामंत शक्ति-शाली था और सामंत पादरी से जाके गढ़ जोड कर लेता था तो राजा कमजोर था पुराने वाले वीडियो देख लेंगे मैंने समझा रखा है अब राजा को व्यापारी का समर्थन प्राप्त हुआ और राजा ने य भग भग या तो समत कर दिये या इतने कमजोर कर दिये कि अब राजा के सामने सर नहीं उठा पा रहे थे इसने राजा ने सामंतों को इतना अधिक कमजोर कर दिया कि वो अब राजा के सामने सर नहीं उठा पा रहे थे तो यहीं से विवस्ता बढ़ी और अब राजा जो थ इस शासक जो था सम्राट जो था वो सर्व शक्ति मान अपने राज्य में सर्व शक्ति मान हुआ समझे उसका सबसे बड़ा कारण पहला सामंतों का पतन सामंतों का पतन और दूसरा वाडित व्यापार वानिज्य का उदै बड़ी मात्रा में व्यापार वानिज्य का उदै हुआ और ये जो व्यापार वानिज्य था ये लगातार फलता फूलता जा रहा था सामन्तों का पतन हुआ व्यापार वानिज्य का उद्य हुआ और यह जो व्यापार वानिज्य था वो लगातार फलता फूलता जा रहा था समझे जिस से समराट को टैक्स समराट की आए में व्रिद्धी समराट की आये में जबर्दस्त वृध्धी होई जबर्दस्त और जब समराट की आये में वृध्धी होगी तो शक्ती शाली सेना रखी जाएगी बोलो पहले कौन सी थी? सामन्तों के पास सेना थी, राजा के पास सेना नहीं होती थी अब क्या है? अब सेना राजा के पास है सामन्त के तो किले विले सब उखाड दिये सामन्त के किले वगरा सब उखाड दिये अब केवल शक्ती राजा के पास है शक्ती साली सेना गोला बारूद इकठा हुआ हतियार इकठे हुए और सबसे बड़ी बात प्रशासनिक अधिकारी वर्ग का उदे हुआ और ये जो प्रशासनिक अधिकारी वर्ग होता है ये कभी भी राज्य के साथ नहीं हो सामंत के साथ नहीं होता राजा के साथ होता है उसे नकद में वेतन मिल रहा था प्रशासनिक अधिकारी वर्ग को नकद में वेतन मिल रहा था तो वो राजा के लिए काम करता था और उसका उद्दिश केवल नकद वेतन प्राप्त करना था राज्य या सामराज्य निर्मान करना नहीं था नकद वेतन मिलता था नकद वेतन लेता राज्या या सामराज्य निर्मान करना उसके इच्छा नहीं थी और यहां से धीरे धीरे यहां से धीरे धीरे विश्व एक नई व्यवस्था की तरफ बढ़ना शुरू होता है और पूंजी वाद का उद्य प्रारब होता है विश्व का नई व्यवस्था की और बढ़ना प्रारब और बढ़ना प्रारब एक नई व्यवस्था की तरफ विश्व आगे बढ़ता है और जब नई व्यवस्था की तरफ विश्व आगे बढ़ता है तो यहां से पुन्जी वाद का उद्य प्रारंभ हो जाता है सामंत वाद का पतन होता गया धीरे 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 हर जगे एक ही व्यवस्था खतम नहीं होती एक दिन में उसे खतम होने में साल लग जाते हैं तो यह पुन्जी वादी व्यवस्था थी पहले पस्चोमी यूड़ोपीय देशों में यूटरी यूड़ोपीय देशों में आई और जब वह पूर्वी यूड़ोपीय देशों में तो उसमें बहुत सारी कमिया आ चुकी थी, जिसकी वज़े से पूर्वी यूरोपिय देश आज भी पीडित है, आज भी इनके अंदर बहुत सारी समस्याएं है, समझे, तो आपके माइक आउन कर रहा हूँ मैं, कोई सवाल पूछना होगा, तो पूछेंगे, वरना हम आगे बढ़ेंग पूछो सवाल, हाँ जी, क्या, अभी बताता हूँ, ठीक है, देखो भाई, पस्चमी यूरोपिय देशों में क्या हुआ, जो सामन्त अपने घरों में या अपने क्षेत्रों तक ही सीमित थे, या अपने राज्य तक सीमित थे, अब धर्म के नाम पर लड़ने हैं तू, या लड़ने के लिए वो कहा निकलने लगे, पूरब की यूरोप की तरफ लड़ने लगे, जी जिस की वजय से हर फ्षेत्र से अगर मान लिया, हजार आदमी भी चलना शुरू हुआ, धर्म के नाम पर लड़ने के लिए, हर सामन्त अपने साथ हजार आदमी भी लेके आने लगा समझे तो कितने सारे लोग कॉंटिनियूसली बढ़ने लगे जो लोग 50 किलोमेटर दूर की दूरी तया नहीं करते थे अब वहजारों किलोमेटर की दूरी तया कर रहे हैं तो व्यापार मार खुल गए व्यापार खुल गया क्या समझे नहीं आज भी पीडित नहीं है वो तो भी आगे बता लगेगा पस्चमी यूरोपिया देश तो विक्सित है पूरब वाले आज भी पीडित है तो पता लगेगा आने दो जब यहां से यूरोप का मरीज और सब चीजों के शब्द निकलेंगे यहां से हाँ अभी आएगा वो कहान देखो हिस्ट्री में कहानी आगे बढ़ती जाएगी और हिस्ट्री बिलकुल ऐसे ही है का तप्पा ने बाहु बली को क्यों मारा जिस दिन तुमारे दिमाग में सवाल रहने लगा कि इससे आगे क्या तभी आपको इस्ट्री समझ में आएगी भाई अभी मैं 1453 से लेकर 1550 के बीच में पढ़ा रहा हूं और आप 17701 की बात कर रहे हैं मैं पढ़ा रहा हूं 1453 समझे क्या तो भाई आगे आगे मैंने पहले सामंत वाद बता दिया क्या है अब आगे आगे हर देश में कैसे विकास हुआ वो बताऊंगा ना अलग अलग इटली और जर्मनी की पूरी कहानी चलेगी अभी टेंशन ना लो भाई मैं अभी तुमको 1453 से लेकर 1550 के बीच की बात बता रहा हूं और तुम पूछ रहे हो 18701 की तो यार 300 साल अभी मत हालो मुझे हाँ जी किसका इसाइयत बेटा इसाइयत अपने छेतर जो हार गई थी वो तो नहीं ले पाई अगले 200-300 साल लेकिन हाँ व्यवस्था में सुधार हो गया उसका समाज विक्सित होना शुरू हो गया जो पिछड़ा हुआ समाज था वो विक्सित होना शुरू हो गया और जो इसलाम 1453 में अपने चरम पर था सबसे ज़्यादा शक्तिशाली और हर मामले में अग्रणी अब वहां कहीं ना कहीं उसमें समाज में समस्या आनी शुरू अब वही और्टमन सामराज्य जो है उसे यूरोप का मरीज कहा जाने लगा अठारा सो तक आते आते तो चारसो पांसो साल तक तो उसे पूरी दुनिया को चौकाए रखा उसके बाद अंत में यूरोप का मरीज और 1920 में पता नहीं हो गया पूरा अजो बताओंगा उसके बार दुश्मन है सामन्तवाद हमी हमेशा ग्रामीर विवस्ता को समर्थन देगा नगरी करण को तो हमेशा व्यापार समर्थन देगा नगर केवल छोटे मोटे कस्वे के रूप में विक्सित हो जाएं सो हो जाएं जहां पर आके हर कोई अपना मेला विला लगा लेता है समान ब यहांजी? बेटा, इसे मैं जानकर नहीं लिखवा रहा कारण यह है क्योंकि यह हमारे स्लेबस का हिस्सा नहीं है लेकिन आगे का स्लेबस समझने में यह सब चीजें मदद देंगी इसलिए जो चीजें फ्लो चार्ट की फॉर्म में लिख रहा हूं केवल इतना उतार लो इससे ज़्यादा पढ़ने की जरुरत भी नहीं है इससे ज़्यादा केवल आप्शनल वालों को पढ़ना है इससे ज़्यादा और किसी को नहीं पढ़ना यह स्क्रीन शॉट ले लो बच्चे मांगते हैं, screenshot मैं करवा दिता हूँ, कोई समस्चा नहीं है, वो screenshot मिल जाते हैं, ना नहीं, अब last में, class खटम करने से पहले, class करने से पहले, मिले बच्चे बोलते हैं, सर स्क्रीनूर्चा ले ले लेते हैं, पीछे वाली screens लगा दो, तो उसमें लग जाती है, कोई ऐसी समस्या नहीं है टेंशन नालो, यह हो जाता है हो जाएगा गवराई यह मात अच्छा अगला सवाल हाँ जी हाँ बिलकुल एक बात बताओ यह जो कैप्टन अमरिंदर सिंग है पंजाब में इसे नियुक्त कांग्रेस के मुख्याओं नहीं किया था दिल्ली में बैठे विए हाँ या ना तो वो पंजाब में ज़्यादा शक्तिशाली कैसे हो गया इसी तरीके से अशोग गहलोथ को तो कांग्रेस की सरकार नहीं नियुक्त किया था यहां तक कि राजीव गांधी ने नियुक्त किया था वरना आशोग कहलो ते कारे करता ही तो था राजीव गांधी ने नियुक्त किया अब राजीव गांधी ने नियुक्त किया तो आज के दिन राहुल गांधी को यांखे दिखा रहा है कि समझे और राहुल गांधी का जो समर्थक है सचिन पाइलेट उसे आगे नहीं बढ़ने दे रहा है इसी तरीके से अगर आप देखेंगे तो क्या नाम है शिवराज सिंग चौहान इन्हें बीजेपी हाई कमान नहीं तो नियुक्त किया था या वसंदरा राजे सिंधिया उन्हें बीजेपी हाई कमान नहीं तो नियुक्त किया था लेकिन आज के दिन बीजेपी हाई कमान की आउकात नहीं है उन्हें अटाने की मुख्यमंत्री की जो कैंडिडेट है वो वसंद्रा राजे ही मिलेंगी चाहे कुछ हो जाए उन्हें अटा नहीं सकते क्यों एक मानव व्यभार होता है पहले वो नियुक्ति पाता है स्थान प्राप्त करता है यह बिल्कुल ऐसे ट्रेंड में ट्रेंड में बैठते हो तो पह काड़ेवे होते हैं और व कि मानव व्यभार है होता है कि यह मानव व्यभार है यह वह केवल छोटी यसी रियायत मागें गा तभी इस टाइंग आप सरकार को सरकार और किसानों को सबसे बड़ी बात क्या है सान्हीं हमीं ट्रेक्तर रैली निकाल लेने दो यही ना सरकार करिये नहीं दिल्ली में नहीं गुजने देंगे क्योंकि सरकार को पता है छोटी सी एक रियायत भावनाओं में बहकर दे दी भावनाओं में बहकर अगर छोटी सी रियायत दे दी तो सरकार ये जो किसान है ये दिल्ली में गुजने के बाद जाने वाले नहीं है और पूरी दिल्ली की सड़कों को ब्लॉक कर देंगे तो सरकार क्या कह रही है हम तो नहीं गुजने दे रहे समझे और वही पर किसान किसान जानते हैं कि आज सरकार को थोड़ी सी रियायत दे दी और ये जो पूंजी पती हैं इन्हें थोड़ी सी रियायत दे दी तो ये पूंजी पती हमारी पूरी की पूरी मंडियों और विवस्थाओं को खा जाएंगे इसलिए हम इन पूंजी पतीयों को कोई रियायत नहीं देंगे ये विवस्था होती है इसमें आप ये कोई कुछ नहीं कर सकता ये समझें तो होता है जो भी आदमी जहां थोड़े दिन जादा रह जाएगा वहां वो अपनी विवस्था को मजबूत करता है अपनी पकड़ मजबूत करता है और फिर एक बार को आके वो और जब राजा उसको आप अच्छा तुँ यहां से हट जा तो हटने को राजी ही नहीं होगा वो तो आप भी हैं आप भी अगर कोई किराय का घर लेते हैं और वहां पर लगबख दस बारा साल बीस साल रह जाते हैं और मकान वालिक एक दम से आके कहते हैं खासकर दुकान ले रखी है और से दुकान चला रहे हैं दुकान बढ़िया चल रही है एक दम से मकान वाली का के आके कहता भैसा दुकान खाली कर दो कल से मुझे आपकी मेरे को मेरी दुकान चाहिए आप पता है क्या कहोगे भाई दुकान के पैसे पकड़ और दफाव यहां से नहीं तो कोट चला जा कोट में निमठ लिए हो कि यहीं होता है ना कभ ऐसी कर लेता है बंदा क्यों कि पैसा आ रहा है वहां पर व्यवस्था बनी हुई है नए जगह जाके व्यवस्था बनाने पड़े की यह अंदर बनी पड़ी है माइक आफ रखो अपने प्लीज कि यहीं कारण है आप सब कह माइक कोई रस्तिबंद करता हूं मैं हाँ जी कि ऐसा कुछ नहीं होता होकुम होता है ना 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 आप एक बाद बताओ प्रोटेस्ट से पहले किसी को रोका था अज तक हाँ जी तुर को घर जाना कहीं जाना होगा मीटिंग में ठीक है जा नमस्कार वई तो एक बात समझे अच्छे तरीके से वैसे ऐसा नहीं लगता है किसे हम क्लास में बैठे हुए और बच्चा पूछ पास के सर जी जाओ मैं प्लीज हैं आगे समझ ये इस चीज़ को अब आम समझेये असलियत में क्या होता है किसानों के लिए देखो कुछ चीज़ें लावदायक हैं, कुछ चीजे हानीकारक हैं, और मजबूरियां दोनों तरफ हैं, और दोनों की मजबूरियां होने के चलते ही समस्याएं हैं, दोनों की मजबूरियां हैं, इस वजह से समस्याएं हैं, समझें, दोनों पक्षों की अपनी-अपनी मजबूरियां हैं, सरकार तो उसके बाद जो व्यापारी है ना वो सब खतम हो जाएगे भाई माईक आफ रख लो या मैं बार बार माईक बंद कर रहा हूँ तुम चालू कर रहे हो वो व्यवस्था खतम हो जाएगी मतलब अगर सरकार ने MSP बना दिया और ये कह दिया कि इससे नीचे बेचना गुनाह है तो पूरे की पूरी व्यवस्था खतम हो जाएगी व्यापारी वर्ग ही खतम हो जाएगा उस पर्टिकलर चीज़ की खरीद फरोग्त करने वाज़ा और सुनो मेरी बात पूरे तरीके से वापस लो नहीं तो अम नहीं जाते हैं अब अब यहां राजनिती घुष चुकी है उसे बाद में देखेंगे कि किना कैसान कानून 95 percent बिलकुल ठीक है 5% MSP वाले मुद्दे को छोड़ दिया जाए तो बाकी चीज़ें बिल्कुल ठीक है कोई समस्था नहीं है मंडियों को संदक्षित माइक्स आफ करें क्या बेटा चर्च में पादरी नहीं होता क्या सामन्त वाद में जो चर्च होता था चर्च में पादरी होते थे पुजारी वर्ग पादरी ठीक है माइक आफ रखो तुम अभी भी 4-5 बच्चों के माइक कौन थे आगे बोलो और कोई सवाल अब कल पता लगेगा पूझी वाद के बारे में पिच्चर बाकी है तो कल बात करेंगे पूझी वाद कैसे आया समझे और वहां से आधुनिव के विश्व में कैसे तुमने कदम रखा हाँ जी पूछिए क्या यार आज के दिन ये जो पुझारी हैं क्यों आज के दिन भी अगर ये देखोगे जितने मठा धीश बैठे वे हैं ये बाबा अराम देव से लेकर आसा राम से लेकर राम रहीम से लेकर इतने तुमने नाम सुने थे ये आज भी अपनी आपकी सरकार इला सकते हैं कैसे एक बार खड़े होके अपने समर्थगों को कह देंगे भाई ये वाली पार्टी जो है ना ये हमारा बहुत नुक्सान कर है या मानवता के विरुद्ध है धर्म के विरुद्ध है वोट मत देना राहुल गांधी को सबसे जादा नुक्सान हिंदुत्व के नाम पर ही तो हो रहा है ना क्योंकि ये जितने भी धर्म राजनेता है माइक आफ करो सभी बच्चे जितने भी राजनेता है दिलीप माइ और बाबा एक बार कह दें आज के दिन राउल कांदी को समस्या क्या है कि हिंदूओं के जितने भी धार्मिक नेता हैं वो अपनी बड़ी सभा में कहते हैं कि कांग्रेस हिंदूओं की पार्टी नहीं है जितने धार्मिक नेता है यह जितने भी धरम गुरू है बाबा राम द देख लो कितनी सीटों पर पटक दिया अरे उत्तर भारत से तो गाया भी कर रखाया कासकर यूपी बिहार से कि और कुछ कि और कोई सवाल